जैसा कि अब जानते हैं Chief Justice of India, CGI DIY चंदर्चूर का अगले साल कार्यकाल खतम हो रहा है, वे पिछले साल CGI बने थे और तभी से वे काफी सुर्खियों में रहे हैं, अपने कार्यकाल के दोरान उन्होंने कई अतिहासी फैसले दिये हैं, वही अब उनके बात बनने वाले CGI के बार उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में जस्टिस के रूप में कार्य किया है, तरसल सुप्रीम कोर्ट के नयधीशों के वरिष्ठा नियम के अनुसार, नयमोर्ती संजीव खन्ना नवंबर 2024 में साथ महीने के कार्यकाल के लिए भारत के अगले मुख्य नयधीश CGI बननी की कतार म जस्टिस के रूप में परमोट हुए संजीव खन्ना अब 13 माई 2025 को सेवा निर्वित होने वाले हैं, वहीं अगर उनके जीवन के बारे में बात की जाये तो, बताते कि 14 माई 1960 में जन्में जस्टिस संजीव खन्ना ने अपनी स्कूली शिक्षा दिल्ली के प्रतिश्ठिट स्कूल सेपूरी में की, उन्होंने केंपस लो सेंटर दिल्ली विश्वर्द्याले में कानून का अध्यन किया, जहां से ग्रेजुएशन करने के बाद, उन्होंने साल 1983 में बार काउंसलिंग ओफ दिल्ली में एक वकील के रूप में दाखिला लिया, इसके बाद उन्होंने दिल्Lी हाई कोर्ट में तराधान, मध्यव्ट वानीजिय कानून पर्यावरन कानून, चिकित्सलापरवाही कानून और कमपनी कानून पर वकालत शुरू की। उन्होंने आपराधिक कानून मामलों में एक अतिरिक लोग अभियोज़त के रूप में दिल्ली सरकार की सेवा की। इस तरह से जस्टिस खन्ना करीब 7 साल तक दिल्ली के वरिश्थ थाई वकील भी रहे। और फिर साल 2004 में उन्हें दिल्ली हाई कोर्ट में नागरी कानून मामलों के लिए दिल्ली के स्थाई वकील के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके इलावा रिपोर्ट्स की अनुसार जस्टिस खन्ना को 24 जून 2005 को दिल्ली हाई कोर्ट के एडिशनल जज़ की रूप में और बाद में 20 फरवरी 2006 को थाई जज़ की रूप में नियुक्त किया गया। इसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट में न्याई मुर्थी खन्ना दिल्ली न्याई का अकादमी और दिल्ली अंतराश्टी मध्यस्ता केंद्र से जुड़े। उन्हें 18 जन्वरी 2019 को सुप्रीम कोर्ट में पर्मोट किया गया। और यदि वरिष्था नियम का पालन किया जाए तो संभवते जस्टिस संजीव खन्ना भारत के 91 CGI होंगे और नवंबर 2024 में बद्ग्रेहन करेंगे। वहीं सुप्रीम कोर्ट में रहते हुए जस्टिस खन्ना ने 65 जज्जमेंट लिखे हैं जो 275 बेंचों का 26.6% है जिसका वे हिस्सा रह चुके हैं। हमारे इस वीडियो पर आप भी अपनी राए हमें कमेंट करकर जरूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करना न भूलें। और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही INN Digital Media को सब्सक्राइब जरूर कर लें।